मेरे इस वीडियो में आपका एक बार फिर बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। मैं अपने इस वीडियो में आपके लिए PSC स्लीपरों पर लगने वाली फास्टनिंग के बारे में लाया हूँ। विभिन्न प्रकार की रेल और विभिन्न प्रकार के स्लीपरों पर लगने वाली फास्टनिंग को इस वीडियो में दिखाया गया है। ये नए जेई track मेंटेनर के लिए एग्जाम के हिसाब से तो फायदेमंद है ही, साथ ही साथ track के रखरखाव के लिए भी बहुत उपयोगी है। मेरे इस वीडियो को अंत तक देखें, यह आपके लिए उपयोगी होगा। Fastening on PSC sleeper, PSC स्लीपरों की fastening. Fastening on PSC sleeper, PSC स्लीपरों की फास्टनिंग। PSC स्लीपरों के साथ केवल अनुमोदित अप्रूव्ड प्रकार की fittings और इलास्टिक फास्टनिंग का उपयोग किया जाएगा। अनुमोदित प्रकार की फास्टनिंग निम्न है। नंबर एक, ERC elastic rail clip RDSO specification IRS T thirty one के अनुसार सिलिको मैग्नीज स्प्रिंग स्टील से बनाई जाती हैं, ये निम्न है। ERC का कार्य। ERC का उपयोग रेल को स्लीपरों के साथ बांधने के लिए किया जाता है। ERC mark one, mark two और मार्क फोर अब ये सभी बनना बंद हो गई हैं। Detail types of ERC table में दिखाया गया है serial number, types of ERC, RDSO drawing number, toe load in KG, toe deflection in MM, diameter in MM और approximate weight in KG. Number one, ERC mark three जिसका drawing number T three seven zero one, toe load eight five zero two eleven hundred, toe deflection thirteen point five, diameter twenty point six four और वेट 0.91 केजी है। नंबर दो, ERC mark five, drawing number T five nine one nine, toe load twelve hundred to fifteen hundred, deflection thirteen point five, diameter twenty three oblique twenty point six four और अप्रॉक्सीमेट वेट 1.08 केजी है। ERC जे टाइप, ये ERC glued joint, fish plate और जॉगल प्लेट पे लगाई जाती है, जिसका drawing number T eight two five eight है, toe load six five zero, deflection eight point five, diameter twenty point six four और वेट 1 केजी है।
Four anti theft ERC जिसका drawing number T six two five four और सर क्लिप का drawing number T six two double five. Toe load eight five zero two eleven hundred thirteen point five deflection है, डायमीटर ट्वेंटी पॉइंट सिक्स फोर और वेट zero point nine three seven है। इस स्लाइड में हम विभिन्न प्रकार की ईआरसी के बारे में दिखा रहे हैं। ये mark three T three seven zero one है। ये ERC mark five T five nine one nine है। ये ERC J type T eight two five eight है। ये anti theft ERC T six two five four है और इस ग्रुप में circlip T six two double five लगाते हैं। ये चोरी और सेबोटेज वाले इलाके में लगाई जाती है। एंटी थेफ्ट ईआरसी को इंसर्ट में लगाने के बाद ग्रुप में सर्क्लिप को रख के स्पेशल स्पैनर से ठोक दिया जाता है। नंबर दो G R S P grooved rubber sole plate. ये RDSO specification I R S T forty seven के अनुसार ये सिक्स एम एम मोटाई के बनते हैं। ये main line, turnout, SEJ, channel और गार्ड रेल के लिए बनाए जाते हैं। नंबर तीन, composite G R S P, C G R S P short में कहते हैं। ये RDSO specification RDSO oblique M N C oblique R P one ninety eight oblique two thousand six के अनुसार सिक्स पॉइंट टू एम एम मोटाई के और RDSO oblique M N C oblique R P oblique two hundred oblique two thousand seven के अनुसार टेन एम एम मोटाई के निर्मित होते हैं। इनकी कोडल लाइफ ज़्यादा होती है। इनकी ऊपरी सतह पर टॉप लिखा होता है और हार्ड और ग्रूव कम होते हैं। इस सतह को रेल की तरफ रखते हैं और दूसरी सतह मुलायम ग्रूव अधिक होते हैं, स्लीपर की तरफ रखते हैं। ये 60 के जी PSC sleeper का composite groove rubber sole plate है, जिसका drawing number T double six one eight है और इसमें सात ग्रूव होते हैं एक तरफ। ये सरफेस हार्ड होती है, इसको हम रेल की तरफ रखते हैं। अब इसको हम पलटा देते हैं। 60 केजी के कंपोजिट ग्रूव रबर पैड को हम घुमाकर रखते हैं, तब देखते हैं कि इसमें आठ ग्रूव हैं और ये सतह मुलायम होती है। इस वाली सतह को हम स्लीपर की तरफ रखते हैं। ये रखने का सही तरीका है। विभिन्न स्लीपरों पर लगने वाले G R S P oblique C G R S P drawing के अनुसार निम्न हैं।
नंबर वन, सीरियल नंबर एक, description sixty K G P S C P six, drawing number two four nine six. इसमें जो जीआरएसपी लगेगा उसका ड्राइंग नंबर है T double six one eight, six point two M M thickness है। Number two, fifty two K G P S C P five T two four nine five, C G R S P का ड्राइंग है T eight three two seven, six point two M M. Number three, wider P S C twenty five axle ton load के लिए जो नए बने हैं उसका C G R S P drawing number T eight five two eight, ten M M thickness का है। इस टेबल में टर्नआउट के जीआरएसपी के बारे में बताया है। Number four, turnout P S C one in twelve, rail component fifty two sixty K G के हैं और स्लीपर सिक्सटी के जी के हैं। जीआरएसपी का drawing number T four two one eight, six M M thickness के हैं। Number five, turnout one in eight and half, rail fifty two oblique sixty K G, P S C sixty K G, drawing number है T four eight six five, six M M. Six number, drilling switch fifty two K G oblique sixty K G, P S C sixty K G, G R S P का ड्राइंग है T six zero six eight, six M M. Third table में हमने कुछ स्पेशल स्लीपर के बारे में दिखाया है जिसके रबर पैड निम्न है। Number seven, S C J P S C sixty K G T four one five nine, G R S P का ड्राइंग है six M M thickness. Eight number fifty two K G guard rail on channel P five sleeper है T five one six three six M M. Nine number sixty K G running rail on channel P six T five one five six ten M M thickness के हैं। Fastening on PSC sleeper. GRSP for CMS crossing portion, CMS crossing भाग के जीआरएसपी। ये एक टेबल दिखाई है, serial number, description, GRSP drawing number, number of GRSP in one set use on sleeper. Number one, one in twelve PSC turnout, PSC sixty K G, GRSP का ड्राइंग नंबर है T six two zero four two six two double one eight number one set में ये यूज किए जाते हैं स्लीपर नंबर सिक्सटी सिक्स से स्लीपर नंबर सेवेंटी थ्री में। Number two, one in twelve PSC turnout, PSC sixty K G, nylon card reinforce T seven zero one four two T seven zero two one, one set में एट नंबर हैं। स्लीपर नंबर सिक्सटी सिक्स से स्लीपर नंबर सेवेंटी थ्री में यूज किए जाते हैं। Number three, one in eight and half PSC turnout, PSC sixty K G, ड्राइंग नंबर जीआरएसपी का T six one nine eight two six two zero three six number one set में है। स्लीपर नंबर फोर्टी थ्री से स्लीपर नंबर फोर्टी एट में इस्तेमाल किए जाते हैं। ग्रूव्ड रबर सोल प्लेट का आकार अधिक क्षमता वाले झटकों और वाइब्रेशन का अवशोषण एब्जॉर्ब करता है। रबर पैड स्लीपर की लाइफ बढ़ाते हैं। नंबर चार, लाइनर। PSC स्लीपरों के इंसर्ट के बीच रखी रेल के दोनों तरफ के फ्लैंज के साथ लाइनर रखकर ही गेज बनता है और रेल पर लाइनर रखने के बाद ही ईआरसी निर्धारित टो लोड आता है। लाइनर के प्रकार। लाइनर दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक जीएफएन लाइनर, नंबर दो मेटल लाइनर या धातु के liner. Number one GFN liner glass filled nylon. GFN liner glass भरा nylon liner RDSO specification IRS T forty four के अनुसार बनाए जाते हैं और ये track सर्किट स्थानों में जैसे स्टेशन में सिग्नल से सिग्नल के बीच में लगते हैं। ये रेल सेक्शन के अनुसार बनते हैं। 52 केजी रेल और 60 केजी रेल के हिसाब से बनाए जाते हैं। नंबर दो, मेटल लाइनर। ये आरडीएसओ स्पेसिफिकेशन प्रोविजनल 2013 के अनुसार बनाए जाते हैं। ये भी रेल सेक्शन के अनुसार होते हैं। अब है कॉम्बिनेशन लाइनर इस्तेमाल किए जाते हैं जहां हल्के रेल सेक्शन की रेल को भारी रेल सेक्शन के स्लीपरों के साथ उपयोग किया जाता है। ये मेटल और जीएफएन दोनों तरह के होते हैं। जैसे बावन केजी की रेल है और 60 केजी का PSC है तो हम वहां पर कॉम्बिनेशन लगाएंगे। रेल और स्लीपरों के अनुसार लगने वाली फास्टिंग, ये चार कंडीशन हमने दिखाई हैं। नंबर एक, बावन की रेल और बावन के PSC स्लीपर। नंबर दो, बावन की रेल और 60 के PSC स्लीपर। नंबर तीन, 60 की रेल और 60 के PSC स्लीपर। और नंबर चार, 60 KG rail, 60 KG wider, 25 ton PSC sleeper. अब ये हमने एक टेबल में दिखाया है बावन की रेल और बावन के sleeper. Rail section 52 KG, PSC sleeper 52 KG, drawing number T two four nine five. ERC का ड्राइंग नंबर है T three seven zero one mark three. GRSP CGRSP का ड्राइंग नंबर है टी सैंतीस जीरो थ्री।
जो अब बंद हो गए हैं, और T eight three two seven G F N liner T three seven zero two और metal liner three seven three eight. अब ये एक चित्र दिखाया है, इसमें ये देखिए इंसर्ट से इंसर्ट की दूरी 148 है, 52 केजी का रेल फ्लैंज 136 mm है और ये लाइनर ब्लू कलर से रखे हैं। ये एक लाइनर को लगा के दिखाया है। ये देखिए लाइनर की जो ग्रूव है इसका 5.5 mm है। ये जीएफएन लाइनर शो कर रहे हैं। अब इंसर्ट से इंसर्ट 148 mm है, 52 केजी का फ्लैंज 136 mm है, तो गैप 1 टू 12 mm होगा और 6 mm 6 mm वो साइड बचेगा। लाइनर ग्रुप एल आर 5.5 mm का प्लस 5.5 mm का 11 mm का होगा। Gap 1 and 2 after liner 12 minus 11 1 mm gap play के लिए बचेगा। इस चित्र में बावन केजी की रेल और बावन केजी के स्लीपर में लगने वाली फिटिंग के बारे में बताया गया है। इंसर्ट से इंसर्ट बावन केजी की दूरी 148 mm है और रेल का फ्लैंज बावन केजी का 136 mm है। रेल और स्लीपर के अनुसार लगने वाली फास्टिंग। नंबर दो, 52 केजी की रेल है और 60 केजी के PSC स्लीपर पर लगने वाली फिटिंग। सीरियल नंबर दो, rail section 52 KG PSC sleeper section 60 KG का है। Drawing number T two four nine six है। ईआरसी का drawing number T three seven zero one है। मार्क थ्री है, चार नंबर लगेंगी। GRSP CGRSP drawing number T three seven double one ये बंद हो गए हैं और T double six one eight two number C G R S P लगेंगे। Combination liner T three seven zero seven gauge side में लगेगा, पीले रंग का होता है। T three seven zero eight non gauge में लगेगा, हरे रंग का होता है। Metal liner T three seven four one gauge side, T three seven four two non gauge side में लगेगा। अब देखिए एक चित्र के द्वारा हमने इसमें दिखाया हुआ है, ये लाइनर है G F N T three seven zero eight और metal liner T three seven four two है। ये liner G F N three seven zero seven और metal liner three seven four one है। ये नाइन एम एम इसका ग्रूव होता है और इसका ग्रूव फिफ्टीन एम एम होता है। ये देखिए हमने एक सेक्शन दिखाया, रेल है, इंसर्ट टू इंसर्ट दूरी 162 है और रेल फ्लैंज 52 केजी का 136 mm है। ब्लू कलर से लाइनर रखे हैं। ये दिखाया है इसमें टेबल में इंसर्ट टू इंसर्ट 162 mm है, 52 केजी रेल का फ्लैंज 136 mm है, गैप दोनों के बीच में 26 mm है। लाइनर 3707 और three seven four seven gauge side में जो लगते हैं ग्रूव नाइन एम एम का है, लाइनर थ्री सेवन ज़ीरो एट और three seven four two non gauge में लगते हैं, जिसका ग्रूव फिफ्टीन एम एम का है। टोटल ट्वेंटी फोर एम एम है। Gap three and four after correct liner twenty six minus twenty four is equal to two M M for play. इस चित्र में बावन केजी की रेल और 60 केजी के स्लीपर में लगने वाली फिटिंग के बारे में बताया गया है। इसमें कॉम्बिनेशन लाइनर लगते हैं। इंसर्ट टू इंसर्ट दूरी एक सौ बासठ एम एम है और बावन केजी रेल का फ्लैंज 136 एम एम है। नंबर तीन, सिक्सटी के जी रेल, सिक्सटी के जी PSC पर लगने वाली फिटिंग के बारे में बता रहे हैं। रेल सेक्शन 60 केजी का है, PSC sleeper 60 केजी का है, drawing number T two four nine six है, ईआरसी का drawing number T three seven zero one, चार नंबर लगेंगी, मार्क थ्री और T five nine one nine mark five भी चार लगेंगी। सी जी आर एस पी और जी आर एस पी का ड्राइंग नंबर है T three seven double one two number, ये बंद हो गए हैं, और T double six one eight two number C G R S P लगेंगे। Liner G F N T three seven zero six और metal liner three seven four zero, ये चार चार नंबर लगेंगे एक PSC में। अभी हमने इसको चित्र में दिखाया है, ये आपका जी एफ एन और मेटल लाइनर दोनों को दिखाया गया है। Three seven zero six metal liner three seven four zero, इसमें ग्रूव फाइव पॉइंट फाइव एम एम है। ये चित्र में दिखाया हुआ है। सी जी आर एस पी है ये, ये इंसर्ट टू इंसर्ट 162 है और रेल फ्लैंज 150 एम एम का है। ये लाइनर दिखाए गए हैं ब्लू कलर से। Insert to insert 162 M M, sixty K G rail का flange 150 M M, gap one and two, six plus six left और राइट हमारे अगर गैप बचेगा सेंटर में रेल रखने पे 12 M M, liner groove three seven zero six, three seven four zero, left five point five, right five point five is equal to eleven M M. Gap three और फोर में after liner twelve minus eleven one M M, one M M for play रहेगा।
इस चित्र में 60 केजी के रेल और 60 केजी के PSC स्लीपर के बारे में बताया गया है। 60 केजी के स्लीपर में इंसर्ट से इंसर्ट के बीच की दूरी 162 mm है और 60 केजी का रेल फ्लैंज 150 mm है।
चौथी कंडीशन है 60 KG rail, 60 KG PSC sleeper, 25 axle turn पर लगने वाली फिटिंग। सीरियल नंबर चार, रेल सेक्शन 60 केजी यूआईसी की रेल है, PSC sleeper 60 KG 25 axle turn का है, स्लीपर T eight five two seven E R C का drawing number T five nine one nine mark five है, फोर नंबर लगेंगी। C G R S P T eight five two eight two number लगेंगे। Combination liner G F N T six nine three eight gauge side में लगेगा, T six nine three nine non gauge में लगेंगे, ये दो सेट लगेंगे। Metal liner T eight six one six gauge side में, T eight six one seven non gauge में, ये भी दो सेट लगेंगे। अब ये हमने इसमें चित्र के द्वारा दिखाया हुआ है। ये देखिए metal liner T eight six one seven G F N T six nine three nine non gauge में रहेगा। इसका ग्रुप टेन पॉइंट नाइन एम एम है और गेज साइड में लगने वाले liner M S T eight six one six G F N T six nine three eight का ग्रुप सेवन पॉइंट फाइव एम एम है। ये चित्र में देखिए insert to insert one seven zero point four M M है और रेल फ्लैंज सिक्सटी के जी का वन फिफ्टी एम एम है और ये ब्लू कलर से लाइनर दिखाए गए हैं एल और R. Insert to insert one seven zero point four M M है, सिक्सटी के जी रेल फ्लैंज वन फिफ्टी एम एम है, गैप वन और टू ट्वेंटी पॉइंट फोर एम एम है, liner group gauge side eight six one six T six nine three eight seven point five M M है, नॉन गेज में T eight six one seven T six nine three nine ten point nine M M, total eighteen point four M M है। Gap three minus four after correct liner twenty point four minus eighteen point four is equal to two M M play रहेगा।
इस चित्र में 60 केजी की रेल और वाइडर 25 एक्सल टन लोड के लिए डिजाइन स्लीपर T8527 में लगने वाली फिटिंग के बारे में बताया गया है। इसमें इंसर्ट से इंसर्ट की दूरी 170.4 प्लस 1.5 mm है और रेल का फ्लैंज 150 mm।
में एक कंडीशन और दिखाई है, यदि रेल 141 आरई और 136 आरई की है, स्लीपर 60 केजी 25 एक्सल टन लोड का है, PSC T eight five two seven mark five E R C लगेगी टी फाइव नाइन वन नाइन और G R S P T eight five two eight दो नंबर लगेंगे, लेकिन इसमें लाइनर सिंगल ही लगेंगे और चार नंबर लगेंगे। T six nine three seven G F N और T eight six one eight metal liner लगेंगे। उपरोक्त चारों दशाओं में यदि लाइनर सही नहीं लगाएंगे तो गेज खराब होगा। रनिंग के साथ साथ टीआरसी के परिणाम भी खराब आएंगे। स्लीपर गुनिया स्क्वायर में होने पर ही रबर पैड और लाइनर सही लगेंगे और ईआरसी का टो लोड भी सही मिलेगा।
फिटिंग ज्ञात करने का तरीका। एक किलोमीटर में 1660 स्लीपर डेंसिटी के हिसाब से 60 केजी रेल और 60 केजी स्लीपर की फिटिंग बताएँ। एक किलोमीटर में स्लीपर 1660 हैं। एक स्लीपर में ईआरसी सैंतीस ज़ीरो वन चार लगेंगी, सी जी आर एस पी छियासठ अट्ठारह दो लगेंगे, एम एस और जी एफ एन लाइनर टी सैंतीस चालीस, टी सैंतीस ज़ीरो छः चार चार लगेंगे। एक किलोमीटर में लगेगी ई आर सी सोलह सौ साठ इंटू चार छः हज़ार छः सौ चालीस नंबर, सी जी आर एस पी सोलह सौ साठ इंटू दो तीन हज़ार तीन सौ बीस नंबर, एम एस लाइनर सोलह सौ साठ इंटू चार छः हज़ार छः सौ चालीस या जी एफ एन सोलह सौ साठ इंटू चार छः हज़ार छः सौ चालीस number. Cut liner. Cut liner का उपयोग फिश प्लेटेड जोड़, ग्लूड ज्वाइंट और जॉगल फिश प्लेट में ई आर सी जे क्लिप के साथ किया जाता है। ये रेल और स्लीपर के हिसाब से अलग-अलग सेक्शन के होते हैं।
ये कट लाइनर बावन की रेल और बावन के स्लीपर का है जो ई आर सी जे टाइप के संग लगाया जाता है। ये कट लाइनर 60 की रेल और 60 के स्लीपर का है जो ई आर सी जे टाइप के संग लगाया जाता है। ये कॉम्बिनेशन कट लाइनर है जो बावन की रेल और 60 के स्लीपर पर ई आर सी जे टाइप के संग लगाया जाता है।
ये स्लीपर का ग्रूव है और ये बावन के जी का कट लाइनर बावन के जी के स्लीपर पर लगता है। इसका कलर पिंक है और इसका ड्राइंग नंबर टी सैंतीस जीरो दो है। ये देखिए कीमैन के द्वारा इसको ग्रूव में रख दिया गया है और अब कीमैन के द्वारा इसमें ई आर सी जे टाइप को लगाकर ठोक दिया गया है।
मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और अगले वीडियो का इंतजार करें। धन्यवाद।